हे दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं jyothy labs के बारे में, जिसको कि आप ujala के नाम से भी जानते हैं। शुरुआत करते हैं History से। कंपनी के शुरू होने के पीछे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है, चलिए पहले उसके बारे में जानते हैं। एम पी रामचंद्रन 1971 में मुंबई में एक अकाउंटेंट का काम करते थे और काम करते करते उनके हाथ एक केमिकल इंडस्ट्री का जर्नल लगा, जिसमें एक पर्पल कलर डाई के बारे में जिक्र किया गया था, जिसको टेक्सटाइल मेकर्स सबसे अच्छा वाइट सेट के लिए यूज करते थे। ये बात उनके दिमाग में एक चिंगारी की तरह काम किया, जिसके बाद महीनों तक उन्होंने अपने किचन में इस पर एक्सपेरिमेंट किया और फाइनली एक दिन एक ऐसा नीला लिक्विड तैयार किया जिसे आज हम ujala के नाम से जानते हैं। कंपनी उन्नीस सौ तिरासी में एक सोल प्रोप्राइटरशिप के रूप में शुरुआत करती है in Kerala with an initial investment of 5000, जो एम पी रामचंद्रन को उनके भाई ने दिया था। और इस कंपनी का नाम रामचंद्रन ने अपनी बड़ी बेटी ज्योति के नाम पे रखा। शुरुआत के कुछ साल ujala वुमेन के द्वारा डोर टू डोर बेचा जाता था, पर कुछ सालों में ही लोकल रिटेलर्स भी इसे बेचने लगे और प्रोडक्ट लगभग साउथ India में फेमस होने लगा। ग्रोथ को देखते हुए उन्नीस सौ बानवे में इसे कंपनी में तब्दील कर दिया गया। कंपनी बनते ही केरला के अलावा कंपनी अलग-अलग स्टेट्स में भी अपना प्रोडक्ट बेचना शुरू कर दी। कंपनी का प्रोडक्ट्स काफ़ी अच्छे तरीके से परफॉर्म कर रहा था और रामचंद्रन ने इसमें मिर्च मसाला लगा के रेवेन्यू बढ़ाने के लिए कुछ और प्रोडक्ट्स को ऐड किया, जैसे 2000 में maxo, 2001 में स्टिक्स, 2005 में exo. साथ ही कंपनी ने इनऑर्गेनिकली डिटर्जेंट सेगमेंट में भी इंटर किया। कुछ और एक्सपेरिमेंट करते हुए Management ने दूसरे प्रोडक्ट्स को भी बेचने के लिए एग्रीमेंट किया, जैसे 2006 में गोदरेज टी के साथ, 2007 में सीसीएल और बालाजी टेलीफिल्म्स के साथ। प्रोडक्ट्स में एक्सपेरिमेंट करने के साथ साथ कंपनी ने 2008 में सर्विस सेगमेंट में भी इंटर किया और एक लॉन्ड्री सर्विस स्टार्ट किया under the name of Jyothy Fabricare Service Limited. और इस बिजनेस को एक्सपैंड करने के लिए कंपनी ने और अदर एक्विजिशंस भी किया। लास्टली कंपनी ने 2011 में henko India को अक्वायर किया, जिससे कंपनी को लगभग सात बड़ा प्रोडक्ट्स मिला और 2020 में रामचंद्रन का डेथ हो गया। ये था ओवरऑल History jyothy labs के बारे में। अगर पूरे कंपनी के History को सम अप करें तो कंपनी का शुरुआत एक्सीडेंटली ujala बना के हुआ और कुछ सालों में ही नए नए मार्केट और नए नए प्रोडक्ट के साथ कंपनी ने कुछ अनएक्सपेक्टेड कदम उठाते हुए सर्विस सेक्टर में इंटर किया और साथ ही henko India को एक्वायर किया। अब बात करते हैं कंपनी के Business model के बारे में। पूरा का पूरा FMCG बिजनेस काफ़ी सिंपल है। सबसे पहले रॉ मटेरियल लाया जाता है जो आसानी से मिल जाता है। रॉ मटेरियल से प्रोडक्ट आसानी से बन भी जाता है जो कोई भी बना सकता है और लास्टली पैकेजिंग करके बेच दिया जाता है। अगर इसको अच्छे से समझे तो स्टार्ट करते हैं रेवेन्यू से। कंपनी मेजरली तीन तरह का प्रोडक्ट बनाती है और बेचती है। पहला सोप और डिटर्जेंट, दूसरा पर्सनल केयर और तीसरा मॉस्किटो रिलेटेड प्रोडक्ट्स। कंपनी को मोस्टली 75% रेवेन्यू सोप और डिटर्जेंट से आता है। इसमें कंपनी के पास बहुत सारा प्रोडक्ट्स है जैसे ujala, henko, pril, exo. इसमें से Ujala ब्रांड का नील में कंपनी मार्केट लीडर है और काफ़ी हाई मार्जिन वाला बिजनेस भी है। बाकी प्रोडक्ट्स हाईली कॉम्पिटेटिव मार्केट में होने की वजह से उतना ज़्यादा मार्जिन कंपनी को नहीं दे पाता है। बात करें प्रोडक्शन का तो इन सब प्रोडक्ट्स को कोई भी बना सकता है। हालांकि कंपनी के पास तीन आर एन डी यूनिट है जिससे कंपनी प्रोडक्ट्स में थोड़ा इंप्रूवमेंट कर सकता है, पर उससे ज़्यादा कुछ खास इंपैक्ट नहीं होने वाला। FMCG में जो मेजर इंपैक्ट करता है वो होता है नाम। आम आदमी किस प्रोडक्ट को कितना ज़्यादा जानता है और उसको कितना ज़्यादा खरीदता है। इसीलिए जब भी कोई FMCG कंपनी बिकता है तो साथ में उसका नाम भी बिकता है, प्रोडक्ट का नाम भी बिकता है, ताकि ब्रांड क्रिएट करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगे। और जहाँ तक बात करें jyothy labs का तो कंपनी के पास प्रोडक्ट भी है, जैसे ujala का मार्केट में नाम भी है और आम आदमी इसके लिए प्रीमियम पे भी करता है। वहीं अगर बात करें henko का तो उसको ऑफर दे दे के बेचा जाता है। और वही बात करें pril और exo का तो कंपेरेटिवली henko से बेहतर है, लेकिन ujala से उतना बेहतर नहीं है अगर मार्जिन के टर्म में देखें तो। FMCG में एक और चीज़ मैटर करता है कि how you market your product. Company का पर्सनल सेगमेंट में भी कुछ प्रोडक्ट्स है जैसे neem, margo एंड फा डिओड्रेंट। और होम इंसेक्टिसाइड्स में कंपनी का प्रोडक्ट है maxo, जो कि सीजनल प्रोडक्ट है। बेचने का बात करें तो कंपनी का मेजर रेवेन्यू साउथ India से जनरेट होता है और प्रोडक्ट्स में pril और फा को बेचने के लिए कंपनी को दो percent of revenue Henkel Germany को पे करना पड़ता है। और साथ ही henko और मिस्टर वाइट को बेचने का राइट केवल India, बांग्लादेश और श्रीलंका में ही कंपनी को दिया गया है, जो कंपनी को एक्सपेंड करने में रिस्ट्रिक्ट करेगा इन फ्यूचर। कंपनी का लगभग 23 मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है और इतना ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग प्लांट होने की वजह से कंपनी को इकोनॉमीज ऑफ स्केल का फ़ायदा नहीं मिलने वाला। अब अगर सेल्स का बात करें तो लास्ट 10 साल में रेवेन्यू ग्रोथ रहा है कंपनी का लगभग 9% और प्रॉफिट ग्रोथ रहा है लगभग 18%। यह हुआ है mostly because of margin improvement. जहां पहले कंपनी को सिंगल डिजिट मार्जिन मिलता था, वहीं 2017 के बाद डबल डिजिट मार्जिन हो गया है। तो रॉ मटेरियल का प्राइसेस कुछ खास चेंज नहीं हुआ है, बट ऑपरेशनल एफिशिएंसी कंपनी का इंप्रूव होता दिख रहा है। और ये सब करते हुए न तो कंपनी का पैसा इन्वेंटरी में फंसा और ना ही रिसीवेबल्स में। दो कंपनी का रिसीवेबल डेज कंपेरेटिवली ज़्यादा है अगर हम इसके कंपटीटर से कंपेयर करें तो। अगर पूरे कंपनी के Business model को एक साथ समझे तो कंपनी का रेवेन्यू सोप और डिटर्जेंट को साउथ India में बेच के जनरेट होता है। लास्ट कुछ सालों में सेल्स ग्रोथ रहा है 9% और प्रॉफिट ग्रोथ रहा है 18% mostly because of margin expansion, जो क्लियरली बताता है कि कंपनी का प्रोडक्ट बिक रहा है और मार्जिन पे भी बिक रहा है। ये तो overall Business model jyothy lab के बारे में। अब हम बात करते हैं Management का। Management में मैं सबसे पहले चेक करता हूँ share holding pattern. Management hold करती है 63% ऑफ शेयर और ट्रेंड का बात करें तो वो पॉजिटिव ही रहा है अगर 20 और 21 को छोड़ दिया जाए, क्योंकि 20 में कंपनी ने जो प्लेजिंग किया हुआ था उसको घटाने के लिए 4% अपना स्टेक सोल्ड किया, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। बात करें सैलरी या रेमुनरेशन का तो Management खुद को बहुत हाई सैलरी पे करती है, कंपेरेटिवली बहुत हाई सैलरी है ये। बात करें सक्सेशन प्लान का तो कंपनी रामचंद्रन से ट्रांसफ़र होते हुए ज्योति के पास चला गया है और उनके सिस्टर दीप्ति से कॉन्फ्लिक्ट का कोई खास चांसेस दिख नहीं रहा है, जो खुद भी एग्जीक्यूटिव पोजीशन पे काम कर रही है। और केसेस या स्कैम का बात करें तो कंपनी के खिलाफ कुछ articles मिला है, पर कोर्ट में केसेस के बारे में कोई खास जिक्र गूगल करने से नहीं मिला। अगर आपको कुछ मिलता है तो मैं चाहूँगा कि आप कमेंट में उसे लिखें ताकि मैं भी आपसे उससे सीख सकूँ।
एक इंपॉर्टेंट अपडेट दोस्तों, अगर आपको या आपके किसी साथी को इन्वेस्टिंग रिलेटेड कुछ भी नहीं आता है तो इस कोर्स में इनरोल जरूर करें, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। लास्टली हम बात करते हैं Financials का। Financials में मैं सबसे पहले चेक करता हूं कि क्या कंपनी आने वाले पाँच से छः साल में बैंकरप्ट हो जाएगा या नहीं। अगर डेट के रिस्पेक्ट में देखें तो कंपनी का डेट है अराउंड हंड्रेड करोड़ और कंपनी का प्रॉफिट का एवरेज लास्ट कुछ सालों का लगभग टू हंड्रेड करोड़। और कंपटीशन के रिस्पेक्ट में बात करें तो कंपनी का नेट फिक्स्ड एसेट टर्नओवर अगर गुडविल को हटा दिया जाए तो लगभग फाइव के आसपास घूम रहा है, जो कुछ हद तक कॉम्पिटिटर को न्योता भी दे रहा है, because net fixed asset turnover five या फाइव से ज़्यादा और विदाउट ब्रांड काफ़ी डेंजरस होता है, लेकिन कंपनी के पास नाम और ब्रांड दोनों है। तो यहाँ क्लियरली दोनों पॉइंट डेप्ट और कंपटीशन क्लियरली बताता है कि कंपनी आने वाले पाँच से छः सालों में बैंकरप्ट तो नहीं होने वाला। बात करें कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी और कैपिटल एम्प्लॉयड का, जो कि ठीक ठाक नंबर पे खड़ा है, लेकिन उतना कुछ खास बढ़िया नंबर नहीं है ये। और अगर डेट टू इक्विटी को देखें तो कंपनी का डेट टू इक्विटी henko को एक्वायर करने के बाद काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था, जिसे कंपनी ने लास्ट कुछ सालों में काफ़ी अच्छे तरीके से डिक्रीज करते हुए धीरे धीरे जीरो के पास लेते आया गया है। बात करें कैश फ्लो का तो कंपनी का लास्ट दस साल का प्रॉफिट रहा है लगभग थर्टीन हंड्रेड थर्टीन करोड़ और उसमें से लगभग नाइनटीन हंड्रेड करोड़ कैश में कन्वर्ट हो गया है, जो क्लियरली बताता है कि कंपनी का प्रॉफिट आसानी से कैश में कन्वर्ट हो पा रहा है। और बात करें इसका खर्च का तो इसमें से लगभग फोर्टी परसेंट इन्वेस्टमेंट में खर्च किया है, ट्वेंटी परसेंट फाइनेंसिंग में और बचा हुआ फोर्टी परसेंट डिविडेंड पेमेंट में गया है, जो क्लियरली बताता है कि कंपनी बहुत ज़्यादा अग्रेसिव तरीके से ग्रो करने की कोशिश नहीं कर रहा है। लास्टली हम बात करेंगे वैल्यूएशन का। कंपनी का लास्ट कुछ सालों का प्रॉफिट का एवरेज है लगभग 200 करोड़ और 200 करोड़ के हिसाब से अगर हम 20 या 30 का मल्टीपल दे तो कंपनी का वैल्यूएशन आता है लगभग 4000 टू 6000 करोड़। और अगर फ्री कैश फ्लो के थ्रू इसका वैल्यूएशन निकाले तो वो आ रहा है लगभग 3000 टू 3500 करोड़ अगर आप फ्री कैश फ्लो लेते हैं इन अराउंड 150 टू 180 करोड़। और अभी अगर मार्केट कैप का बात करें तो कंपनी का मार्केट कैप चल रहा है अराउंड 5000 करोड़ के आसपास, मतलब लगभग अपने वैल्यूएशन के आसपास ही कंपनी ट्रेड हो रहा है। ये तो ओवरऑल एनालिसिस jyothy labs के बारे में। अगर आपको कोई चीज़ इसमें समझ नहीं आया या कोई डाउट है तो मैं चाहूँगा कि आप उसे कमेंट में पूछें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।